नमस्कार, इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के ऊपर कुछ क्वेश्चन लाया हूँ जो अपकमिंग रेलवे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको किसी भी क्वेश्चन को समझने में कोई दिक्कत ना हो।
चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर कितना नंबर ऑफ ट्रायंगल है वो पूछा गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले ये ऊपर वाला पार्ट को सॉल्व करेंगे। देखिए इसको नंबरिंग करेंगे, ये वन है नंबर वन, ये नंबर टू है, ये नंबर थ्री है, ठीक है। ऊपर वाला पार्ट की तरह ये नंबर टू भी है, ये नंबर थ्री भी है, ठीक है। मतलब ये ऊपर वाला पार्ट में इसमें कितना ट्रायंगल है, यहाँ पर नंबरिंग करेंगे पहले वन एंड टू, ठीक है। तो नंबर ऑफ ट्रायंगल है, यहाँ पर वन प्लस टू कर देंगे तो यहाँ पर आएगा थ्री नंबर ऑफ ट्रायंगल इसके अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पर भी थ्री होगा, यहाँ पर भी थ्री होगा, ठीक है। तो मतलब थ्री इंटू थ्री कर देंगे तो यहाँ पर आएगा नाइन, ठीक है। तो नाइन नंबर्स ऑफ ट्रायंगल इन तीनों पार्ट में है। अभी ये मिडिल वाला पोर्शन बाकी रहेगा, यहाँ पर इसको भी नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये छोटा छोटा फोर नंबर ऑफ ट्रायंगल है और ये मिडिल वाला जो पोर्शन है ये भी एक ट्रायंगल है, मतलब यहाँ पर फाइव नंबर्स ऑफ ट्रायंगल्स है, ठीक है। तो इसके साथ प्लस फाइव कर देंगे, ठीक है। और क्या बाकी रहेगा यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये बड़ा वाला जो ट्रायंगल है ये भी बाकी रहेगा, मतलब यहाँ पर प्लस और वन करना है, तो यहाँ पर आएगा फिफ्टीन नंबर्स ऑफ ट्रायंगल इसके अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। और इस क्वेश्चन को देखिए यहाँ पर सबसे लार्जेस्ट नंबर कौन सा है वो पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन ए को पहले सॉल्व करेंगे। देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर two plus two plus two is equal to six, six का स्क्वायर आएगा, मतलब यहाँ पर क्या है सिक्स का square is equal to thirty six, ठीक है। यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे, देखिए two plus two is equal to four, four का square is equal to sixteen, sixteen का स्क्वायर आएगा, मतलब यहाँ पर आएगा टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है। यहाँ पर देखिए two into two into two is equal to eight का स्क्वायर, ठीक है। एट का स्क्वायर इज इक्वल टू यहाँ पर सिक्सटी फोर, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए टू प्लस यहाँ पर टू है, प्लस यहाँ पर फोर है, प्लस यहाँ पर टू का स्क्वायर मतलब फोर, फोर का square is equal to sixteen, ठीक है। तो sixteen plus four plus two is equal to यहाँ पर आएगा ट्वेंटी टू, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कौन सा नंबर लार्जेस्ट हुआ, ये नंबर सबसे लार्जेस्ट हुआ है टू फिफ्टी सिक्स, मतलब यहाँ पर ऑप्शन बी सबसे लार्जेस्ट नंबर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चले जाते हैं। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले ये फर्स्ट कॉलम को सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर थ्री है, थ्री का स्क्वायर करेंगे प्लस फाइव का स्क्वायर करेंगे प्लस टू का स्क्वायर करेंगे, तो यहाँ पर आएगा थ्री का square is equal to nine, five का square is equal to twenty five और टू का स्क्वायर is equal to four, ठीक है। Twenty five plus nine is equal to thirty four plus four is equal to thirty eight, तो यहाँ पर थर्टी एट आ गया, ठीक है। यहाँ पर भी सेम है, देखिए यहाँ पर सेकेंड कॉलम में भी सेम है। देखिए वन का स्क्वायर करना है प्लस फोर का स्क्वायर करना है प्लस एट का स्क्वायर करना है, तो यहाँ पर वन प्लस सिक्सटीन प्लस यहाँ पर सिक्सटी फोर, ठीक है। Sixty four plus sixteen is equal to eighty plus one is equal to eighty one, ठीक है। यहाँ पर भी सेम है। देखिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर फोर का स्क्वायर करना है प्लस सेवन का स्क्वायर करना है प्लस क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर करना है, इज इक्वल टू क्या है सेवेंटी फोर, ठीक है। Is equal to seventy four आना चाहिए। यहाँ पर देखिए फोर का square is equal to sixteen plus seven का square is equal to forty nine plus question mark square is equal to seventy four, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो question mark square is equal to seventy four minus इन दोनों को प्लस करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, 65 आएगा। 74 से 65 माइनस कर देंगे तो यहाँ पर आएगा 74 minus sixty five is equal to nine, ठीक है। तो question mark is equal to root over nine equal to three. तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा, यहाँ पर आएगा three, option C correct answer, ठीक है। समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन में चले जाते हैं। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर F E D into three is equal to one thousand six hundred twenty nine है, तो यहाँ पर B C D into four is equal to four ninety two है, तो यहाँ पर B E F into two is equal to क्या होगा वो पूछा गया है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखिए F E D into three is equal to one thousand six hundred twenty nine कैसे आएगा, देखिए एफ ई डी को लिखेंगे, एफ ई डी को अभी देखिए ए बी सी डी को अगर न्यूमेरिकल ऑर्डर में लिखेंगे तो एफ कितने नंबर में आता है, एफ आता है सिक्स नंबर में, ठीक है, ई आता है फिफ्थ नंबर में, डी आता है फोर्थ नंबर में, ठीक है। अभी क्या करना है, माइनस वन करेंगे, इससे सिक्स से माइनस वन करेंगे तो फाइव हो जाएगा, फाइव से माइनस वन करेंगे तो फोर हो जाएगा, और फोर से माइनस वन करेंगे तो थ्री हो जाएगा, ठीक है। फाइव फोर थ्री को हम क्या करेंगे, ये थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आएगा one thousand six hundred twenty nine, ठीक है। समझ में आया। अभी यहाँ पर भी सेम है, यहाँ पर देखिए बी आता है सेकेंड नंबर में, सी आता है थर्ड नंबर में और डी आता है फोर्थ नंबर में। माइनस वन कर देंगे, माइनस वन करेंगे तो यहाँ पर वन आएगा, यहाँ पर माइनस वन करेंगे तो यहाँ पर टू आएगा, यहाँ पर माइनस वन करेंगे तो यहाँ पर थ्री आएगा। One twenty three into four is equal to four hundred ninety two, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, बी ई एफ को लिखेंगे तो यहाँ पर बी ई एफ को लिखेंगे, बी कितना नंबर में आता है, सेकेंड नंबर में, ई आता है फिफ्थ नंबर में और एफ आता है सिक्स नंबर में। अभी क्या करना है, माइनस वन करना है, minus one minus one minus one, तो यहाँ पर आएगा वन, यहाँ पर आएगा फोर, यहाँ पर आएगा फाइव, ठीक है। One forty five, one forty five के साथ मल्टीप्लाइड बाई टू करना है तो यहाँ पर आएगा टू नाइन्टी, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर आंसर आएगा two ninety, option B correct answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इन नंबर्स का स्क्वायर रूट क्या होगा वो पूछा गया है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे, देखिए स्क्वायर रूट का मतलब ऊपर ये स्क्वायर रूट, ठीक है। अभी स्क्वायर रूट को यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर three to the power thirty eight को हम कॉमन लेंगे, three to the power thirty eight, ठीक है। कॉमन लेंगे तो यहाँ पर आएगा वन, यहाँ पर क्या रहेगा, यहाँ पर आएगा थ्री, ठीक है। तो मतलब root over three to the power thirty eight into यहाँ पर फोर, ठीक है। अभी देखिए three to the power thirty eight root के अंदर है, मतलब इसको क्या लिख सकते हैं, इसको root over three to the power nineteen उसके पावर में टू स्क्वायर, ठीक है, इंटू यहाँ पर टू का स्क्वायर, ठीक है। अभी देखिए ये स्क्वायर के लिए ये रूट चला जाएगा, मतलब यहाँ पर बाकी रहेगा क्या, बाकी रहेगा यहाँ पर three to the power nineteen into यहाँ पर टू, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर आंसर आएगा two into three to the power nineteen, ठीक है, option C correct answer. Next question को देख लेते हैं। यहाँ पर इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा वो पूछा गया है। ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कैसे करना है। देखिए टू से फोर तक कैसे पहुंचेंगे, प्लस टू करेंगे तो फोर आ जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर फोर से सेवन कैसे आएगा, प्लस थ्री करेंगे तो सेवन आ जाएगा। सेवन से इलेवन कैसे आएगा, प्लस फोर करेंगे तो इलेवन आ जाएगा। या फिर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखिए plus two plus three plus four, अभी यहाँ पर होगा प्लस फाइव, मतलब eleven plus five is equal to यहाँ पर होगा ऊपर में सिक्सटीन, ठीक है। अभी नीचे में ये डिनोमिनेटर को सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पर थ्री से सेवन कैसे आएगा, यहाँ पर प्लस फोर करने से सेवन आता है, ठीक है। सेवन के साथ प्लस सिक्स करने से थर्टीन आता है, अभी थर्टीन के साथ प्लस एट करने से ट्वेंटी वन आता है, ठीक है। पहले प्लस फोर, उसके बाद प्लस सिक्स, उसके बाद प्लस एट, उसके बाद अभी क्या होगा, अभी यहाँ पर होगा प्लस टेन, मतलब twenty one plus ten is equal to यहाँ पर नीचे में आएगा थर्टी वन। तो यहाँ पर आंसर आ गया सिक्सटीन डिवाइडेड बाई थर्टी वन, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर।